तो हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग? आज की इस वीडियो में बात करेंगे हम screen recording से लेकर। तो मैं बात करूंगा आपको सिस्टम पे screen recording कैसे कर सकते हैं आप। अब इसके लिए आपको 3rd पार्टी एप्लीकेशन की जरूरत पड़ने वाली है, लेकिन पांच मेथड आपको बताऊंगा, जिसमें कि दो से तीन मेथड तो आपके इनबिल्ट हैं, मतलब आपके अपने सिस्टम में ही मिल जाएंगे, आपने हो सकता है ध्यान ना दिया हो। और इसमें सबसे अच्छी बात क्या है, आपका माइक वगैरह भी काम करेगा, आपकी क्वालिटी भी अच्छी मिल जाने वाली है, और इसमें कोई भी ऐसा मतलब Watermark नहीं मिलेगा, या लिमिट के भी यहाँ पर कोई टेंशनबाजी नहीं है। तो पांचों मेथड जान के जाना, अगर आपको screen recording की जरूरत है तो आपका काम यहाँ से बन जाने वाला है। वीडियो जरूर से देखना, तो वीडियो में मजा आने वाला है। इससे पहले चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, साथ में नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको कौन सा मेथड यहाँ पर सबसे ज्यादा पसंद आया है। तो दोस्तों अभी आ गए हम अपने सिस्टम पर और मैं दिखाने वाला हूं आपको screen recorder. यार काफी कमाल, मतलब मजा आने वाला है, मुझे खुद से मजा आ गया था जब मैंने इनको यहाँ पर ट्राई किया था। तो सबसे पहले पहले पे बात करते हैं। तो पहले क्या है, आप जरूर से माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस यहाँ पर यूज करते होंगे, तो आपने सोचा कभी वो screen recording के तौर पर भी यूज हो सकता है, तो यार मतलब कमाल है ना। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपने PowerPoint को ओपन कर लेना है। तो अभी मैं PowerPoint को ओपन कर लेता हूँ और ये पहला मेथड मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो हमारा PowerPoint यहाँ पर ओपन होगा, कोई भी ब्लैंक प्रेजेंटेशन यहाँ पर ओपन करनी है, आपको जाना है इंसर्ट में। इंसर्ट में जाने के बाद screen recorder का यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा, इसको आपको क्लिक करना है। तो इसके बाद में आपका ऐसे ऊपर डायलॉग बॉक्स आएगा, आपको एरिया सिलेक्ट करना है यहाँ से ऐसे करके पूरा जितना भी एरिया आप रिकॉर्ड करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करना है। ये आपका ऑडियो का है, इसको अगर आप टिक कर देंगे तो आपकी ऑडियो रिकॉर्ड नहीं होगी। इस तरीके से इसको टिक करेंगे तो ऑडियो रिकॉर्ड होगी। ये रिकॉर्ड पॉइंटर का है, आपका पॉइंटर भी रिकॉर्ड नहीं होगा और आपको ने इसको यहाँ पर अनटिक कर दिया। इसके बाद में आपको रिकॉर्ड क्लिक पर क्लिक करना है और आपकी जो वीडियो है वो रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाएगी और वो वीडियो पूरी जितनी भी आप चाहेंगे वो रिकॉर्ड हो जाएगी। रिकॉर्ड होने के बाद आपको सिंपल माउस को ऐसे करके लाना है, ये वापस डायलॉग बॉक्स आएगा, आपको यहाँ से स्टॉप कर देना है। रिकॉर्ड क्यों नहीं कर रहा हूँ मैं, रिकॉर्ड इसलिए नहीं कर रहा हूँ, अभी screen recording में जो दिखा रहा हूँ ना वो एकदम स्टॉप हो जाएगा, इसका रिकॉर्डर चालू हो जाएगा। अदरवाइज मैं आपको रिकॉर्ड भी दिखाता, लेकिन काम करता है पक्का। इसके बाद आप में आपकी जो रिकॉर्डिंग है वो यहाँ आ जाएगी। आपको रिकॉर्डिंग पे सिर्फ आपने राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ ऑप्शन ओपन होंगे जहाँ पर आपको आ जाएगा मीडिया सेव एज। तो मीडिया सेव एज पर क्लिक करके आप मीडिया को कहीं भी सेव कर सकते हैं। उसके बाद में जहां भी यूज़ करना चाहते हैं उसको यूज़ कर सकते हैं। तो भाई मज़ा आ गया कसम से, आप PowerPoint से भी screen recording कर सकते हो, कोई ऐड कोई Watermark आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। अब बात करते हैं Xbox Game Bar की, इससे भी आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसके लिए कुछ नहीं करना, विंडो प्लस जी आपको प्रेस करना है अपने जो कीपैड है उस पर, और इसके बाद कुछ इस तरह की जो स्क्रीन है आपके सामने ओपन होकर आ जाएगी। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कैप्चर, यहाँ पर आप इससे क्लिक करेंगे तो स्क्रीनशॉट ले पाएंगे। और इसके अलावा यहाँ पे आप इसको यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप 30 सेकंड की जो कोई भी क्लिप होगी उसको रिकॉर्ड पर कर पाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर सकते हैं, जो भी आप रिकॉर्ड करना चाहते हैं। और इसके अलावा यहाँ माइक का आपको म्यूट वगैरह का मिल जाता है, अगर माइक को यूज में लेना है वो ले सकते हैं। लेकिन इसमें छोटा सा ड्रॉबैक है, वो क्या है, वो अगर आप मैं इसको स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे क्लिक करूंगा तो कुछ एप्लीकेशन को सपोर्ट करती है, कुछ को सपोर्ट नहीं करती है। तो अगर आप कोई गेम वगैरह खेल रहे हैं तो वहाँ अच्छे से काम करेगा, लेकिन अगर आप गेम के अलावा कहीं बेसिक सपोज़ क्रोम की यहाँ पर रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो वहाँ हो सकता है काम ना करे। तो अगर आप गेम वगैरह खेलना चाहते हो, उसकी रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो आप एक्सबॉक्स कैमरे पर जा सकते हैं, यहाँ पर आपको एक अच्छी क्वालिटी के साथ में अच्छी रिकॉर्डिंग देखने के लिए मिल जाएगी। अब चलते हैं नंबर थ्री की तरफ। नंबर थ्री में आप अगर विंडो यूज कर रहे हैं और विंडो की रिसेंट अपडेट आपने की है तो उसमें आपको एक एप्लीकेशन नई ऐड होकर आई होगी, Clipchamp. तो आपको यहाँ पर सर्च करना है Clipchamp और इसके बाद में इसको ओपन कर लेना है, जो कि वीडियो एडिटर है, काफ़ी अच्छा वीडियो एडिटर है और मैंने मतलब काफ़ी अच्छे टेम्पलेट वगैरह हैं, इसको एक बेसिक यूज़ किया था। तो आप इसको भी वीडियो screen recording के तौर पर यूज़ कर सकते हैं। जहाँ पर आपको स्टार्ट वीडियो रिकॉर्डिंग के कुछ फीचर दिख जाते हैं, जैसे कि स्क्रीन एंड कैमरा, यहाँ पर आपकी जो स्क्रीन है डेस्कटॉप की वो रिकॉर्ड होगी, साथ में कैमरा जो होगा उसके यहाँ कोने पे छोटा सा आपको वो फ्रेम भी बन जाएगा। इसके अलावा कैमरे से रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं सिर्फ, तो आपकी स्क्रीन के साथ में कैमरे कैमरे की रिकॉर्डिंग होगी, लेकिन स्क्रीन screen record करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं और आप सिर्फ screen recording यूज़ कर पाएंगे। तो ये भी काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है, वाकई में ही मुझे पसंद आई है। और भाई इसका अपग्रेड वगैरह भी है, लेकिन आप फ्री में काफ़ी सारे इसके टेम्पलेट वगैरह यूज़ कर सकते हैं बेसिक एडिटिंग के लिए अगर आप चाहते हैं तो। अब आते हैं नंबर फाइव पर। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा OBS studio, जिसको कि लाइव स्ट्रीम में बहुत ज़्यादा लोग यूज़ करते हैं, जो भी लाइव स्ट्रीमिंग यहाँ पर करते हैं, तो आप इसकी मदद से भी screen recording कर सकते हैं। तो अभी क्या है, अभी इसको ओपन कर लेते हैं। तो लॉन्च एनीवे, ओके लॉन्च कर लेते हैं इसको, एंड अपडेट नाउ में इसको अभी अपडेट कर देते हैं या बाद में करेंगे, इसको अभी रहने देते हैं। तो अभी बेसिक सेटअप मैंने कर लिया है और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा एक छोटा सा इंटरफेस, तो इसको बड़ा कर लेते हैं और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा स्टार्ट स्ट्रीमिंग, स्टार्ट रिकॉर्डिंग, तो यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं और इसके बाद में आपकी जो screen recording है वो यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगी। कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं और आप ओबीएस से भी अपनी जो screen recording है वो कर सकते हैं और अपनी जो screen recording है उसको सेव करके कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आते हैं नंबर सिक्स की तरफ। तो नंबर सिक्स पे क्या है, नंबर सिक्स पे आते हैं 3rd पार्टी एप्लीकेशन आपकी, जिनमें कि मैं यहाँ पर यूज़ करता हूँ screen recorder. ये आप देख सकते हैं स्क्रीन आर ए सी, तो कि मतलब काफ़ी लाइट है और काफ़ी मतलब शुरू से ही मुझे पसंद है, पता नहीं क्यों, और अच्छी रिकॉर्डिंग अच्छी क्वालिटी के साथ में हो जाती है, सिंपल ईजी टू यूज़ है। तो आप थर्ड पार्टी में आप काफ़ी सारे मतलब screen recorder मिल जाएंगे आपको विदाउट Watermark के, जिसमें कि इसमें भी कोई Watermark आपको देखने को मिल, नहीं मिलता, सिर्फ साइड में ये ऑप्शन दिख रहे होंगे और आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज आप सबसे बढ़िया तो मैंने आपको पहले पांच बताया, उनमें से कुछ भी यूज़ करिए। सबसे बेसिक तो आपके हर मतलब मोस्ट, मोस्टली 95 जो लैपटॉप से सिस्टम है उनमें होता ही है, वो है कि वो क्या है, वो है आपका माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, जिसमें कि PowerPoint होता है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो आई होप ये यार पाँच छः के छः तरीके मैंने आपको बता दिए हैं screen recording के, आप इनमें से कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं, आपका काम बन जाएगा।
तो दोस्तों यही थे पांच तरीके जिनसे आप अपनी स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हैं और जहां भी मतलब अपने यूज़ करना चाहते हैं वहां पर यूज़ कर सकते हैं। इसमें कोई भी आपको Watermark वगैरह की टेंशन वाली नहीं रहने वाले, आपका काम आराम से यहाँ पर हो जाने वाला। और लिटरली बताऊँ तो यहाँ पर मुझे जो आपको PowerPoint वाला मैंने पार्ट बताया उसका तो मुझे खुद भी पता नहीं था, तो अब मैंने वो ऐसी मेथड देख रहा था तो भाई मैंने देखा कि हाँ यहाँ भी screen recording हो सकती है, तो काफ़ी कमाल का फीचर है, वहाँ से भी आप screen recording कर सकते हैं, कमाल हो गया। तो अब क्या आपको क्या करना है, आपको जल्दी से वीडियो को लाइक करना है, साथ में नीचे जाना है, नीचे कमेंट करनी है और मुझे बताना है कि आपको सबसे ज़्यादा पसंद का कौन सा मेथड आया या आपको कौन सा मतलब बिल्कुल एकदम ऐसा लगा कि हाँ ये तो नया था मेरे लिए, मुझे पता ही नहीं था। और चैनल पर नए तो चैनल करना Subscribe, साथ में प्रेस करना बेल आइकन। मैं मिलता हूँ आने वाली एक और अपडेट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.